नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 13 दिसंबर, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज और कल Patna में होगा Bihar Business Connect 2023 का आयोजन। 15 दिसंबर को बिहार में यहां लग रहा रोजगार मेला। राज्य के सभी विश्वविद्यालयों में पढ़ाने के लिए एजेंसी से लिए जाएंगे अध्यापक। muzaffarpur में हुए 38 लाख रुपए की लूट का हुआ चौंकाने वाला खुलासा। पूरी दुनिया में गूगल पर इस क्रिकेटर को किया गया सबसे ज्यादा सर्च। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। NTPC Mining Limited में 114 पदों पर निकली भर्ती। भारत की सबसे बड़ी पावर सेक्टर की कंपनी NTPC limited की subsidiary company NTPC mining limited के द्वारा 114 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह एनटीपीसी की आधिकारिक भर्ती पोर्टल careers.ntpc.co.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 31 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो विभिन्न पदों के लिए विभिन्न योग्यताएं निर्धारित की गई है। ऐसे में इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख ले। आज और कल Patna में होगा Bihar Business Connect 2023 का आयोजन। आज यानी कि 13 दिसंबर और कल यानी कि 14 दिसंबर को बिहार की राजधानी Patna में Bihar Business Connect 2023 का आयोजन होने वाला है। ऐसे में इसको लेकर बिहार सरकार के उद्योग विभाग के द्वारा सारी तैयारियां पूरी कर ली गई है। बता दें कि समिट की अध्यक्षता बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा की जाएगी। इस बारे में मुख्य सचिव आमिर सुबहानी व उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि समिट में देश दुनिया के 600 उद्यमी व निवेशक शामिल होंगे। वहीं समिट के दौरान 500 करोड़ से अधिक का निवेश करने वाली 12 कंपनियों से अलग अलग करार होगा। उन्होंने बताया कि 14 दिसंबर को उद्योगपतियों के साथ वन टू वन मीटिंग होगी, जिसमें सीएम नीतीश के समक्ष एमओयू किया जाएगा। इस समिट में 4 से 5 चरणों में एमओयू होगा, जिसमें कुल मिलाकर तीस हजार करोड़ से अधिक का एमओयू होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज जिन देशों के प्रतिनिधि समिट में शामिल होने वाले हैं उनमें अमेरिका, सऊदी अरब, जापान, रूस, Taiwan, Mauritius, Germany, Netherland, Bangladesh, Uzbekistan, Nepal, Vietnam, Hungary, Madagascar, Malaysia और यूएई शामिल है। बिहार कैडर के 10 वरिष्ठ आईएएस जाएंगे ट्रेनिंग में। बिहार प्रशासनिक सेवा के 8 अफसर 5 दिनों तक करेंगे स्क्रूटनी। बिहार सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा पत्र जारी कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार कैडर के 10 वरिष्ठ आईएएस अफसरों को 8 अप्रैल से लेकर 24 अप्रैल 2024 तक लाल बहादुर शास्त्री अकादमी मसूरी में ट्रेनिंग के लिए जाएंगे। बता दें कि जारी किए गए पत्र में जिन 10 वरिष्ठ आईएएस का नाम है उनमें दीपक कुमार सिंह, मिहिर कुमार सिंह, अरविंद कुमार चौधरी, के सेंथिल कुमार, एच आर श्रीनिवास, संतोष कुमार मल, पंकज कुमार, संजीव हंस, सफीना ए एन और रॉबर्ट एल चुंगतू के नाम शामिल है। वहीं इसके अलावा सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा आदेश जारी कर बिहार प्रशासनिक सेवा के 8 अधिकारियों को 15 दिसंबर से 19 दिसंबर तक पाँच दिनों के लिए बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ली गई परीक्षा से संबंधित कैंडिडेट के प्रमाण पत्रों की स्क्रूटनी के काम में लगा दिया गया है। बता दें कि बिहार प्रशासनिक सेवा के जिन आठ अधिकारियों को इस काम में लगाया गया है, उनमें शैलेंद्रनाथ, रवि कुमार, अनिल कुमार, सुशांत कुमार, हरिशंकर राम, अहमद महमूद, अनिल कुमार और रमनेन्द्र कुमार के नाम शामिल हैं। राज्य के सभी विश्वविद्यालयों में पढ़ाने के लिए एजेंसी से लिए जाएंगे अध्यापक। शिक्षा सचिव बैद्यनाथ यादव के द्वारा राज्य के सभी कुलपतियों को पत्र भेज यह जानकारी दी गई है कि अब सूबे के सभी विश्वविद्यालयों में निजी एजेंसियां उच्च स्तरीय संसाधन उपलब्ध करवाने का काम करेंगी। इसके लिए शिक्षा विभाग की ओर से चार एजेंसी का चयन भी किया गया है, जो खाली सीटों पर अध्यापक का दो वर्षों के लिए बहाली करने का काम करेंगी। बता दें कि इस बारे में शिक्षा विभाग के द्वारा कहा गया कि प्राचार्य एजेंसियों से करार करने में सक्षम होंगे, वहीं एजेंसियों को विश्वविद्यालय के नियम के अनुसार ही काम करना होगा। इसके अलावा जो शिक्षक बहाल होंगे उन्हें पढ़ाने के साथ साथ शोध में भी सहयोग करना होगा। मालूम हो कि जिन चार एजेंसियों का चयन किया गया है उनमें से दो एजेंसी Patna, एक दरभंगा और एक फरीदाबाद की एजेंसी है। इन शिक्षकों को पढ़ाने की घंटी के अनुसार पैसा मिलेगा। वहीं एजेंसी के माध्यम से छह तरह के शिक्षकों को बहाल किया जाएगा, जिसमें instructor, speaker, assistant professor, associate professor, professor और प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस हैं। Bihar Civil Court की परीक्षा इस दिन, ऐसे डाउनलोड करें admit card. Bihar civil court में भर्ती के लिए 17 दिसंबर को परीक्षा ली जाएगी। ऐसे में इसके लिए एडमिट कार्ड जारी कर दी गई है। साथ ही परीक्षा को लेकर भी जानकारी साझा की गई है। मालूम हो कि सिविल कोर्ट में रीडर कम डिपोजिशन राइटर के पदों के लिए भर्ती होने वाली है। बता दें कि वे लोग जो इस परीक्षा में शामिल होने वाले हैं वे website H T T P S colon slash slash D C P R E Q U I R E M E N T dot in slash A D M I T L O G I N dot A S P X पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। वहीं मिली जानकारी के अनुसार यह परीक्षा दो पालियों में आयोजित की जाएगी, जिसमें से पहली पाली की परीक्षा का आयोजन सुबह 10 बजे से किया जाएगा, जो कि दोपहर 12 बजे तक चलेगी। वहीं दूसरी पाली की परीक्षा का आयोजन दोपहर के ढाई बजे से शुरू होगा, जो कि शाम के साढ़े चार बजे तक चलेगा। वहीं परीक्षा में शामिल होने के लिए अभ्यर्थियों के पास एडमिट कार्ड और पहचान पत्र होना अनिवार्य है। बिहार में जनवरी तक चलेंगी नौ स्पेशल ट्रेनें। ट्रेन में यात्रियों की भीड़ को देखते हुए पूर्व मध्य रेलवे की ओर से जनवरी 2024 तक स्पेशल गाड़ियों का संचालन करने का निर्णय लिया गया है। बता दें कि रेलवे के द्वारा पहले से चलाई जा रही नौ जोड़ी स्पेशल ट्रेनों के परिचालन की अवधि में विस्तार किया गया है। ऐसे में इन ट्रेनों के परिचालन की अवधि में विस्तार होने से Patna, दानापुर से हैदराबाद, सिकंदराबाद और बेंगलुरु जाने वाले यात्रियों को राहत मिलेगी। वहीं इन सबके अलावा नॉर्थ ईस्ट से पाटलिपुत्र के रास्ते भी चार नई स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा और साथ ही Patna से थावे के बीच स्पेशल ट्रेन के संचालन को भी बढ़ा दिया गया है। जानकारी के अनुसार गाड़ी संख्या शून्य तीन दो एक पाँच और शून्य तीन दो एक छह Patna थावे और थावे Patna स्पेशल ट्रेन Patna से इकतीस जनवरी तक रोजाना चलाई जाएगी।
बिहार में विकसित होंगी नौ बाजार समितियां। राज्य सरकार की ओर से बिहार के नौ कृषि उत्पादन बाजार प्रांगणों को, जिनमें सासाराम, बेगूसराय, katihar, फारबिसगंज, jehanabad, दरभंगा, kishanganj, छपरा तथा बीटा बाजार समितियों को कुल पाँच अरब चालीस करोड़ इकसठ लाख रुपए की लागत से विकसित करने का काम किया जाएगा, जिसमें से सासाराम के लिए साठ करोड़ पांच लाख बहत्तर हजार रुपए खर्च किए जाएंगे। वहीं इसके अलावा बेगूसराय के लिए अड़तीस करोड़ अड़तीस लाख सत्तर हजार रुपए, katihar के लिए सत्तर करोड़ अंठावन लाख उनचास हजार रुपए, फारबिसगंज के लिए उन्यासी करोड़ चौवन लाख चौबीस हजार रुपए, jehanabad के लिए बीस करोड़ छियासठ लाख पैंतालीस हजार चार सौ रुपए, दरभंगा के लिए बहत्तर करोड़ अठारह लाख सत्तर हजार रुपए, kishanganj के लिए बेरासी करोड़ पचास लाख उनचास हजार रुपए, छपरा के लिए चालीस करोड़ पचास लाख साठ हजार और बिहटा के लिए छिहत्तर करोड़ अठारह लाख बारह सौ रुपए खर्च किए जाएंगे। बता दें कि इस कार्य को बिहार राज्य पुल निर्माण निगम लिमिटेड की ओर से तीन वर्षों में पूरा किया जाएगा। इसके लिए कार्यादेश जारी कर दिया गया है। ऐसे में पंद्रह दिनों के अंदर एजेंसी को योजना स्थल पर योजना संबंधी बोर्ड लगाने का निर्देश दिया गया है। पंद्रह दिसंबर को बिहार में यहां लग रहा रोजगार मेला। अगर आप रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि 15 दिसंबर को बिहार के बेगूसराय जिला नियोजन कार्यालय में रोजगार मेला का आयोजन किया जाने वाला है, जिसमें कुल 80 युवाओं को रोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा। इस बारे में बेगूसराय नियोजन पदाधिकारी राणा अमितेश के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस रोजगार मेला का आयोजन सुबह साढ़े दस बजे से लेकर शाम साढ़े चार बजे तक आयोजित किया जाएगा। ऐसे में वो अभ्यर्थी जो इस रोजगार मेला में भाग लेने के इच्छुक है, वह अपने साथ अपना biodata, Aadhaar card, PAN card, संबंधित शैक्षणिक प्रमाण पत्र, अंक पत्र एवं पासपोर्ट साइज की दो रंगीन फोटो को अनिवार्य रूप से लेकर आयोजन स्थल पर पहुंचे। मालूम हो कि इस रोजगार मेला में रिलेशनशिप ऑफिसर और सीनियर रिलेशनशिप ऑफिसर के पद के लिए चयनित किया जाएगा। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे मनेर शरीफ के बारे में। मनेर शरीफ Patna से लगभग 30 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम की ओर है। किसी समय यह सोन और गंगा नदी के संगम पर बसा हुआ था। आज का मनेर करीब 2000 घरों का एक कस्बा है और सड़क किनारे कुछ दुकानें हैं जिसमें दैनिक जीवन में काम आने वाली चीजें मिल जाती है। यहाँ का नुकदी का लड्डू बहुत मशहूर है। मनेर किसी समय मुस्लिम संस्कृति का बिहार में सबसे पुराना केंद्र था। ग्यारहवीं शताब्दी में और उसके बाद भी यह सूफी फकीरों का आध्यात्मिक केंद्र बना रहा। यहाँ समूचे हिंदुस्तान से सूफी संत आया करते थे और सूफी मत के प्रसार के लिए उपाय सोचा करते थे। मध्य युग के मुस्लिम इतिहास में मनेर का नाम बड़ी इज्जत के साथ लिया गया है। आज भी मुसलमानों के दिल में इसके प्रति बहुत आदर है। साल में यहाँ दो बार दो फकीरों की पुण्यतिथि मनाई जाती है। उस समय धर्म प्राण मुसलमानों का बड़ा मेला लगता है। मनेर में इस समय दो दरगाह है, बड़ी और छोटी। बड़ी दरगाह बिहार के मुसलमानी धर्म स्थानों में सबसे ज्यादा पवित्र गिनी जाती है। इसमें महान सूफी संत हजरत मखदूम यहिया मनेरी का कब्र है। मखदूम साहब वर्ष बारह सौ इक्यानवे में मरे थे। वह हजरत ताज फकीर के पोते थे। बिहार के मुसलमान संतों के वह प्रमुख थे। देश के मुसलमान फकीरों में उनका आज भी बड़े अदब से नाम लिया जाता है।
नौकरी दिलाने के नाम पर ऐसे हो रही ठगी। नौकरी दिलाने के नाम पर साइबर अपराधी के द्वारा लोगों को ठगने का काम किया जा रहा। बता दें कि बिहार सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार साइबर अपराधियों के द्वारा नौकरी दिलाने के नाम पर जॉब रिक्रूटमेंट साइट से नौकरी तलाशने वाले की प्रोफाइल निकालते हैं। जॉब से संबंधित ब्लॉक में ईमेल्स, एसएमएस के माध्यम से ऑफर भेजते हैं। फ्रॉड करने वाले खुद को जॉब कंसल्टेंट के तौर पर पेश करते हैं और अपनी गर्जी वेबसाइट और अस्थायी दफ्तर दिखाते हैं। लोगों से वॉलेट या बैंक से मनी ट्रांसफर के माध्यम से रजिस्ट्रेशन फीस जमा करने के लिए कहते हैं। ऑनलाइन या टेलीफोन से इंटरव्यू करते हैं और आपको फर्जी अपॉइंटमेंट लेटर भेजते हैं। ऐसे में अगर आप इस तरह की ठगी से बचना चाहते हैं तो आप अनजान स्रोत से प्राप्त किसी भी जॉब ऑफर से संबंधित एसएमएस, ईमेल पर विश्वास न करें। नौकरी दिलाने वाले संस्था फर्म का पहले अच्छी तरह सत्यापन करें। जॉब से संबंधित भेजे गए किसी अनजान लिंक पर क्लिक न करें और पैसे का भुगतान करने में जल्दबाजी न करें। Patna हनुमान मंदिर की महिमा बता रहे हैं अनुपम खेर। बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता अनुपम खेर के द्वारा अपने सोशल मीडिया के माध्यम से देश के उन मंदिरों के बारे में जानकारी देने का काम किया जाता है जिनकी कुछ अनूठी धार्मिक मान्यताएं हैं। इसी कड़ी में अब अनुपम खेर के द्वारा बिहार की राजधानी Patna में स्थित हनुमान मंदिर के बारे में भी जानकारी दी गई है। उन्होंने इस एपिसोड में जानकारी देते हुए बताया है कि Patna के मनोकामना हनुमान मंदिर में हनुमान जी की दो मूर्तियां हैं, जिसको लेकर ऐसा कहा जाता है कि एक मूर्ति मनोकामना पूरी करती है और दूसरी दुख हरती है। उन्होंने कहा कि इस मंदिर का इतिहास और इसका महत्व आपको धार्मिक और आत्मीय रूप में धनी बना देगा और जब यहाँ आप अपने परिवार वाले और दोस्तों के साथ इस मंदिर में हनुमान जी के दर्शन के लिए पहुंचेंगे तो आप सब उनका आशीर्वाद महसूस करेंगे। इसके साथ ही अनुपम खेर के द्वारा इस एपिसोड में लोगों से अपील की गई कि वे इस एपिसोड को प्रचारित और प्रसारित करें। इसके साथ ही उन्होंने जय सिया राम, जय बजरंग बली भी कहा। गोगाबिल झील में पैंतीस सौ प्रवासी पक्षियों ने डाला डेरा। बिहार के katihar के गोगाबिल झील में इन दिनों अब तक यूरोप तथा साइबेरिया से आने वाले नॉर्दर्न लैपविंग समेत अन्य पैंतीस सौ प्रवासी पक्षियों के द्वारा अपना डेरा बना लिया गया है। मालूम हो कि यह पक्षी जाड़े के दिनों में यहां पहुंचते हैं और मार्च महीने के दूसरे सप्ताह में अपने मूल देश को वापस लौट जाते हैं। बता दें कि वर्तमान में गोगाबिल झील में नॉर्दर्न लैपविंग पक्षी की संख्या तिरालीस है, जबकि पिछले वर्ष यह संख्या बावन थी। हालांकि जैसे जैसे ठंड में बढ़ोतरी होगी, इनकी संख्या में और भी बढ़ोतरी होती जाएगी। वहीं फिलहाल गोगाबिल झील में नॉर्दर्न लैपविंग पक्षी के अलावा लालसर, gadwall, common pochard, garganey, Eurasian coot, tufted duck, Eurasian wigeon, northern shoveler, osprey इत्यादि पक्षी भी देखने को मिल रहे हैं। इस बारे में पक्षी विशेषज्ञ सह एशियन वाटर बर्ड सेंसस के बिहार कोऑर्डिनेटर दीपक कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि अगले सप्ताह तक इन पक्षियों की संख्या में और भी बढ़ोतरी हो जाएगी। muzaffarpur में हुए अड़तीस लाख रुपए की लूट का हुआ चौंकाने वाला खुलासा। बीते 6 दिसंबर की रात को बिहार के muzaffarpur के निजी फाइनेंस कंपनी के कार्यालय से हुए अड़तीस लाख रुपए की लूट का muzaffarpur पुलिस के द्वारा चौंकाने वाला खुलासा किया गया है। बता दें कि इस मामले को लेकर यह खुलासा हुआ है कि कंपनी में कार्यरत दो मैनेजर के द्वारा अपने साथी के साथ मिलकर इस लूट को अंजाम दिया गया और फिर लूटे हुए पैसे को अपने ससुराल में छिपा दिया गया। मालूम हो कि पुलिस के द्वारा करीब तीस लाख रुपए बरामद कर लिए गए हैं। वहीं साथ ही दोनों मैनेजर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। फिलहाल एक आरोपी अभी भी फरार चल रहा है।
जो कि मैनेजर का चचेरा भाई है। इस बारे में muzaffarpur एसएसपी राकेश कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि लूट की रकम बरामद की गई। गिरफ्तार अपराधियों में पश्चिम चंपारण के बेतिया के रामनगर थाना से जुड़ा पकड़ी निवासी branch credit manager Kishan Gupta और चनपटिया थाना के कटवालिया निवासी unit money manager Mohammad Irfan Ali शामिल है। इरफान ने ही लूट की साजिश रची थी। इसमें उसका चचेरा भाई भी शामिल था। लूट की रकम के अलावा लूटे गए तीन मोबाइल, लूट के दौरान इस्तेमाल चाकू, बाइक और एक मोबाइल को भी बरामद किया गया है। दोनों ने पूछताछ में अपनी संलिप्तता स्वीकार की है। तेज पछुआ हवा से बिहार में बढ़ेगी ठंड। बिहार में धीरे धीरे पारे ने लुढ़कना शुरू कर दिया है। पछुआ हवा के चलते Patna समेत कई जिलों में कनकनी बढ़ गई है। Patna मौसम विज्ञान केंद्र के मौसम वैज्ञानिक कुमार गौरव के मुताबिक राज्य में पछुआ और उत्तर पछुआ हवा का प्रवाह जारी है। इसके प्रभाव से अगले तीन से चार दिन के दौरान राज्य के अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री की कमी, जबकि बिहार के न्यूनतम तापमान में कोई कमी की संभावना नहीं है। अगले चौबीस घंटों के दौरान भी बिहार का मौसम शुष्क बना रहेगा। वहीं राज्य के अधिकांश भागों में हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा छाए रहने की संभावना है। मौसम के वर्तमान हालात को देखते हुए यह अंदाजा लगाया जा रहा है कि बिहार में शीतलहर जल्दी आ सकती है। अगर पारा इसी तरह से गिरता रहा और पछुआ हवा का प्रवाह बना रहा तो बिहार के लोगों को कड़कड़ाती ठंड का सामना जल्द करना पड़ सकता है। Patna स्थित मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर आशीष कुमार के अनुसार न्यूनतम तापमान अगले पांच दिनों के तक ऐसा ही बना रहेगा। इसका मतलब यह हुआ कि रात की तरह अब दिन में भी ठंड का एहसास होने वाला है। एनसीआरबी की रिपोर्ट में बिहार में जा रही जानों के कारण का हुआ खुलासा। एनसीआरबी यानी कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के द्वारा जारी की गई रिपोर्ट से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि वर्ष 2022 में जितने घायल हुए उससे कहीं अधिक मौतें हुई। आठ लोगों की मौत हुई तो सात घायल हुए। दुर्घटना के शिकार होने वालों में ज्यादातर पैदल और बाइक सवार रहे। बाइक चलाने वाले किस तरह लापरवाही बरत रहे ये आंकड़े बता रहे हैं और सचेत भी कर रहे हैं। राज्य में सड़क दुर्घटना के दस मामले आए थे। ओवर स्पीड में चार और लापरवाही से वाहन चलाने के कारण तीन हजार दो सौ लोगों की मौत हो गई। मालूम हो कि जारी रिपोर्ट के अनुसार राज्य में सबसे अधिक दुर्घटना शाम छह बजे से रात नौ बजे तक होती है। वहीं हादसे के प्रमुख कारण के बारे में बात करें तो हादसा का प्रमुख कारण गाड़ियों को ओवरटेक करना, खतरनाक तरीकों से ड्राइविंग करना और हाईवे या सड़क पर अनियमित कट है। सीएम नीतीश ने बिहटा और केसरिया में किए कई उद्घाटन। बीते दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बिहार की राजधानी Patna के बिहटा में करीब 250 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किए गए ब्रिटानिया बिस्कुट फैक्ट्री का विधिवत रूप से उद्घाटन किया गया। वहीं मालूम हो कि उद्घाटन से पहले सीएम नीतीश के द्वारा सिकंदरपुर स्थित कई अन्य औद्योगिक क्षेत्र की कई अन्य कंपनियों का निरीक्षण भी किया गया। बता दें कि उद्घाटन के दौरान सीएम नीतीश के साथ वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी, उद्योग मंत्री समीर कुमार महासेठ और मनेर विधानसभा के पूर्व विधायक सूर्यदेव त्यागी समेत अन्य गण्यमान्य लोग मौजूद रहे। वहीं इसके बाद सीएम नीतीश पश्चिम चंपारण के केसरिया के लिए रवाना हो गए, जहां उन्होंने 18 करोड़ की योजना की शुरुआत की और साथ ही वहां बौद्ध स्तूप का भी उद्घाटन किया। वहीं इस दौरान सीएम नीतीश के द्वारा पूर्वी चंपारण जिला अंतर्गत केसरिया स्तूप के मार्गीय सुविधा के निर्माण कार्य का भी उद्घाटन किया।
सीबीएसई ने जारी किया दसवीं और बारहवीं के परीक्षा का टाइम टेबल। दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा 2024 की डेट शीट केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा जारी की जा चुकी है। अब टाइम टेबल के मुताबिक सीबीएसई परीक्षार्थी अपने परीक्षा की तैयारी शुरू कर पाएंगे। 15 फरवरी से परीक्षा शुरू होकर 2 अप्रैल तक अलग अलग तिथियों में बारहवीं की परीक्षा आयोजित होगी। वहीं दसवीं की परीक्षा के टाइम टेबल के मुताबिक हिंदी 21 फरवरी, अंग्रेजी 26 फरवरी और सामाजिक विज्ञान की परीक्षा 7 मार्च 2024 को आयोजित की जाएगी। इसके बाद गणित 11 मार्च और 13 मार्च को आईटी का पेपर होगा। दसवीं की परीक्षा 10 अप्रैल तक आयोजित होगी। बीजेपी नेता अरुण जेटली का पिंडदान करने गया जी पहुंचा परिवार। बीते दिन देश के पूर्व वित्त मंत्री और बीजेपी के वरिष्ठ नेता रहे अरुण जेटली के पुत्र रोहन जेटली अपनी मां संगीता जेटली और परिवार के अन्य सदस्यों के साथ बिहार के गया पहुंचे, जहां उनके द्वारा अपने पिता यानी कि अरुण जेटली और समस्त पितरों का पिंडदान किया गया। बता दें कि गया जी में पांच दिन का पिंडदान का कर्मकांड होगा। ऐसे में बीते दिन पिंडदान का कर्मकांड फल्गु से शुरू किया गया है और फिर आगे विष्णुपद मंदिर, प्रेतशिला, सीताकुंड और आखिर में अक्षय वट में पिंडदान का कर्मकांड पूरा किया जाएगा। इस बारे में पिंडदान का कर्मकांड करने वाले गयापाल पंडा अमरनाथ मेहरवार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि पूर्व वित्त मंत्री और बीजेपी के वरिष्ठ नेता रहे अरुण जेटली का परिवार गया जी उनका पिंडदान करने आया है। बीते दिन से शुरू हुआ पिंडदान का कर्मकांड पांच दिनों तक चलेगा। इस दौरान विष्णुपद मंदिर, प्रेतशिला, सीताकुंड और आखिर में अक्षय वट में पिंडदान का कर्मकांड पूरा किया जाएगा। एमपी के नए सीएम मोहन यादव का जेडीयू ने वीडियो शेयर कर बोला हमला। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में प्रचंड जीत के बाद बीजेपी के द्वारा मुख्यमंत्री के रूप में मोहन यादव को चुना गया है। ऐसे में एक तरफ जहां बीजेपी के राज्यसभा सांसद सुशील मोदी के द्वारा आरजेडी पर कटाक्ष करते हुए कहा गया था कि आरजेडी आज तक बिहार में यादव को सीएम नहीं बना पाई, लेकिन एमपी में बीजेपी ने यादव को सीएम बना दिया। वहीं अब दूसरी ओर जेडीयू के प्रमुख प्रवक्ता नीरज कुमार के द्वारा एमपी के नए मुख्यमंत्री मोहन यादव को लेकर कहा गया कि मोहन यादव ने कहा था कि सीता जी वन नहीं गई थी, बल्कि उनका तलाक हुआ था। सीता जी पृथ्वी में नहीं समाई थी, बल्कि आत्महत्या की थी। उन्होंने कहा कि जगत जननी के बारे में ऐसा बयान देना सीधे तौर पर माता का अपमान है। बिहार की धरती कभी भी इन्हें माफ नहीं करेगी। बीजेपी बेनकाब हो गई है। मालूम हो कि नीरज कुमार के द्वारा इसको लेकर एक वीडियो भी जारी किया गया है। हालांकि उनके इस बयान पर बीजेपी प्रवक्ता प्रभाकर मिश्र के द्वारा पलटवार करते हुए कहा गया कि जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार कोई भाषा वैज्ञानिक नहीं है। भाजपा ने यादव जाति के नेता को मुख्यमंत्री बनाया है, इसलिए वह लोग बेचैन हैं और अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं। पूरी दुनिया में गूगल पर इस क्रिकेटर को किया गया सबसे ज्यादा सर्च। बीते दिन गूगल की ओर से अपनी 25 साल पूरे होने पर एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर एक वीडियो शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि पिछले ढाई दशकों में लोगों के द्वारा सबसे ज्यादा सर्च क्या किया गया है, जिसमें क्रिकेटर के भी नाम शामिल है, जिसे लोगों के द्वारा सबसे ज्यादा सर्च किया गया। बता दें कि शेयर किए गए इस वीडियो के अनुसार सबसे ज्यादा लोगों के द्वारा भारत के जिस क्रिकेटर के नाम को सर्च किया गया वह विराट कोहली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि विराट कोहली के द्वारा हाल ही में क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर के उनचास शतकों को पीछे छोड़ते हुए वनडे में पचास शतक जड़कर ऐसा करने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर बन गए हैं। वहीं इसके अलावा विराट कोहली के द्वारा तीनों फॉर्मेट में कई ऐसे रिकॉर्ड बनाए गए हैं जिसे कोई तोड़ नहीं पाया है। विराट कोहली के द्वारा आईपीएल में भी कई रिकॉर्ड अपने नाम किए गए हैं। वो आईपीएल में सबसे ज्यादा सात शतक लगाने वाले खिलाड़ी हैं। इसके साथ ही उन्होंने कई और अन्य रिकॉर्ड भी अपने नाम किए हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का 1921 में उद्घाटन प्रिंस ऑफ वेल्स ने किया था। भारत और सोवियत संघ ने 1955 में पंचशील प्रकाशन को स्वीकार किया। मंसूर अली खान पटौदी ने 1961 में अपना टेस्ट मैच करियर दिल्ली में इंग्लैंड के खिलाफ शुरू किया था। महात्मा रामचंद्र वीर को उन्नीस में कोलकाता के बड़ा बाजार लाइब्रेरी की ओर से भाई हनुमान प्रसाद पोद्दार राष्ट्र सेवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया। दिल्ली स्थित भारतीय संसद पर 2001 में आतंकवादी हमला। इस्लामाबाद में भारत और पाकिस्तान के बीच 2004 में परमाणु और सर क्रीक पर वार्ता प्रारंभ हुआ। जम्मू कश्मीर के पांचवें चरण के लिए 2008 में 11 विधानसभा क्षेत्रों में संतावन प्रतिशत मतदान हुआ। हिंदी में मनोवैज्ञानिक उपन्यासों के आरंभकर्ता इला चंद्र जोशी का जन्म उन्नीस सौ तीन में हुआ। भारत के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री लक्ष्मी चंद्र जैन का जन्म 1925 में हुआ। हिंदी फिल्मों की प्रसिद्ध भारतीय अभिनेत्री स्मिता पाटिल का निधन उन्नीस सौ छियासी में हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे नेशनल करियर सर्विसेज के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे नेशनल करियर सर्विसेज के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि कथित तौर पर नेशनल करियर सर्विसेज द्वारा भेजा गया एक फर्जी ईमेल एनसीएस इंडिया प्राप्तकर्ता को प्रतिमाह बाईस हजार रुपए और स्पीड पोस्ट के माध्यम से एक स्वागत किट देने का दावा करता है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह एक घोटाला है। नेशनल करियर सर्विसेज कभी भी ऐसा कोई ईमेल नहीं भेजती है। व्हाट्सएप के स्टेटस टैब में मिलेगा एक नया ऑप्शन। सोशल मीडिया के दिग्गज कंपनी व्हाट्सएप एक नए फीचर पर काम कर रही है। जल्द ही आपको स्टेटस टैब के अंदर किसी को स्टेटस देखने पर रिप्लाई बार देखने को मिलेगी। फिलहाल ऐप में होता यह है, जब आप किसी का स्टेटस देखते हैं तो उस पर रिप्लाई करने के लिए आपको नीचे दिख रहे रिप्लाई एरो पर क्लिक करना होता है, लेकिन जल्द आपको रिप्लाई बार का ऑप्शन डिफॉल्ट रूप में मिलेगा, यानी आपको कहीं क्लिक करने की जरूरत नहीं है। आप सीधे रिप्लाई बार में मैसेज टाइप कर व्यक्ति को रिप्लाई कर सकते हैं। इस अपडेट की जानकारी व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर नजर बनाए रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने शेयर की है। वेबसाइट के मुताबिक फिलहाल ये अपडेट कुछ बीटा टेस्टर्स को एंड्रॉइड और आईओएस पर मिला है। इस नए अपडेट से यूजर एक्सपीरियंस बदलेगा और रिप्लाई करने में लोगों को आसानी होगी। ये फीचर ठीक इंस्टाग्राम की तरह काम करेगा, जहां आपको स्टोरी देखने पर रिप्लाई का ऑप्शन नीचे डिफॉल्ट रूप से मिलता है। ध्यान दें कि नए फीचर के आने के बाद जब आप स्टेटस का स्क्रीनशॉट लेंगे तो रिप्लाई बार भी इसमें दिखेगी, यानी वर्तमान की तरह आप स्क्रीनशॉट नहीं ले पाएंगे। इसरो ने 2023 में चंद्रयान तीन आदित्य एल एक मिशन के अलावा छियालीस विदेशी सैटेलाइट्स को लॉन्च कर मनवाया लोहा।
इसरो के द्वारा वर्ष 2023 में कई उपलब्धियां हासिल की गई है। बता दें कि इसरो के द्वारा इस वर्ष चंद्रयान तीन का सफल प्रक्षेपण किया गया। आदित्य एल एक मिशन के माध्यम से अद्भुत कारनामा किया और सूर्य की दिशा में एक नया कदम बढ़ाया। तो वहीं इसके अलावा सात महत्वपूर्ण लॉन्च भी किए, जिसमें विभिन्न प्रकार के रॉकेट्स का इस्तेमाल किया गया। वहीं सबके अलावा इसरो के द्वारा इस वर्ष छियालीस विदेशी सैटेलाइट्स को भी सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया। री एंट्री मिशन और पीओईएमएस के द्वारा भी इसरो ने अपनी क्षमता दिखाई। I N स्पेस नामक विभाग को मिले पाँच सौ तेईस भारतीय स्टार्टअप्स आवेदन में दो सौ संतानवे ने इसरो की मदद और मार्गदर्शन की मांग की है। इसरो ने इस वर्ष अपने रॉकेट एल वी एम तीन एम तीन की सफल लॉन्चिंग की, जिसमें वन वेब के सैटेलाइट्स भी शामिल थे। जल संसाधन मंत्री ने सीता पुल और रबर डैम का किया निरीक्षण। बीते दिन मंगलवार को बिहार सरकार के जल संसाधन सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के मंत्री संजय कुमार झा गया पहुंचे, जहां उन्होंने विष्णुपद मंदिर में पूजा अर्चना की। वहीं इसके बाद मंत्री संजय झा के द्वारा विष्णुपद स्थित देवघाट रबर डैम और सीता पुल का भी निरीक्षण किया गया। इस दौरान उन्होंने संबंधित अधिकारियों को कई दिशा निर्देश भी दिए। उन्होंने निर्देश देते हुए कहा कि रबर डैम का समय समय पर साफ सफाई करवाते रहा जाए ताकि पानी दूषित न हो और पिंडदान करने वाले तीर्थयात्रियों को फल्गु रबर डैम में तर्पण करने में कोई असुविधा न हो। वहीं इसके साथ ही मंत्री के द्वारा संबंधित पदाधिकारियों से इसके संबंध में जानकारी भी ली गई। मालूम हो कि इस दौरान मंत्री संजय कुमार झा के साथ कई समाजसेवी और पांडा समाज के गणमान्य लोग भी मौजूद रहे। और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दारोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, Current Affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में कौन दुनिया का आठवां अजूबा बना है? ऑप्शन ए कंबोडिया का अंकोर वाट मंदिर, option B Eiffel Tower, option C Konark का सूर्य मंदिर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए कंबोडिया का अंकोर वाट मंदिर। अगला सवाल, हाल ही में किसको मुंबई उत्सव की सलाहकार समिति के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है? Option A Mukesh Ambani, option B Aditya Birla, option C Anand Mahindra, option D Shiv Nadar. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी आनंद महिंद्रा। अगला सवाल, हाल ही में इंडियन प्रीमियर लीग 2024 के लिए किसको गुजरात टाइटंस का कप्तान बनाया गया है? Option A Ishan Kishan, option B Mohammed Shami, option D Shubman Gill, option D Surya Kumar Yadav. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी शुभमन गिल। अगला सवाल, बिहार के राजवंशों और राजाओं के मिलान में कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन ए हर्यक वंश अजातशत्रु, ऑप्शन बी शिशुनाग वंश कालाशोक, ऑप्शन सी नंद वंश बिंबिसार, ऑप्शन डी मौर्य वंश बिंदुसार।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नंदवंश बिंबिसार। अगला सवाल, पाल वंश के बाद बिहार में बारहवीं सदी में किसका राज्य रहा? ऑप्शन ए नुहानी वंश, ऑप्शन बी खिलजी वंश, ऑप्शन सी गुढ़वाल वंश, ऑप्शन डी तुगलक वंश। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी गुढ़वाल वंश। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, गोनर शर्मा, मोहम्मद इरफान, विकास दास, नुनू गोलू कुमार, सुदामा राय, सदुल्लाह पलवी, करण सिंह मेहरा, राजीव कुमार, भरत प्रसाद, अतीक खान, राजकिशोर महतो, विवेक मिश्रा, पवन सिंह, रंजीत मिश्रा, श्यामानंदन चौधरी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार बिहार में रोजगार उपलब्ध करवाने के लिए सरकार की ओर से किस किस तरह का उद्योग स्थापित किया जाना चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहे, देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।